नमस्कार, मैं प्रकाश चंद्रा और आप देख रहे हैं Prakashvaani. वैशाली जिले के लालगंज में नगर पालिका से नगर परिषद बने दफ्तरों में राजनीति का नया सरोकार देखने को मिल रहा है। बीते दिनों 26 जुलाई को नगर परिषद में चेयरमैन और वाइस चेयरमैन यानी सभापति और उपसभापति के प्रति अविश्वास प्रस्ताव लाया गया था, जिसके बाद कहा जा रहा था कि लालगंज की राजनीति में परिवर्तन देखने को मिल सकता है। इस बीच Prakashvaani की टीम लगभग डेढ़ महीने से जल जमाव की समस्या से जूझ रहे मोहल्लों में लालगंज के विभिन्न वार्डों में घूमने निकली। वहां जाकर उसने लोगों का जायजा लिया, वहां की परिस्थितियों का आकलन किया और जल जमाव से ग्रस्त शहर का हाल जानने की कोशिश की। यह जानने की कोशिश की कि यह जब शहर में कई मोहल्ले डूबे हुए हैं और पानी पानी है, उसमें यह कुर्सी कुर्सी का खेल कितना तर्कसंगत लगता है। हमने लोगों से बात की थी, हमने ये भी पूछा था कि जनप्रतिनिधि आए थे आपसे मिलने, आपकी समस्याओं को देखने, आपके साथ मिलकर आंसू बहाने, उसका क्या हुआ? लोगों ने आपका हाल लिया, आपने आपसे जो उन्होंने वादा किया था उसको पूरा किया या नहीं? तो लोगों ने क्या कहा था वो आप सबने सुना ही है। अगर नहीं सुना है तो डिस्क्रिप्शन में कमेंट में लिंक है, आप जाकर उस वीडियो को भी देख सकते हैं। लोगों ने नेताओं को जमकर खरी खोटी सुनाई थी। नरक की जिंदगी जी रही जनता को यही छोड़कर सत्ता में अपने वर्चस्व की लड़ाई का बिगुल फूंक देना किसी को भी पसंद नहीं आ रहा था। हालांकि कुछ वार्ड पार्षदों ने अपना प्रयास का भी जिक्र किया था। उन्होंने कहा भी था कि वो पटना और हाजीपुर के विभिन्न दफ्तरों में इसके लिए भागदौड़ कर रहे हैं, लेकिन उसके बावजूद भी उनका यह प्रयास शहर के जल जमाव की समस्या को देखते हुए नाकाफी था। लोगों में पनपे असंतोष का एक सकारात्मक असर देखने को मिला। नगर वार्ड पार्षदों में से आठ पार्षदों ने अविश्वास प्रस्ताव को वापस ले लिया है और उनका कहना है कि अब पहले वो जल जमाव की समस्या से निपटेंगे। तो ये थी ऊपर ऊपर की बात। अब कुछ अंदर की बात कर लेते हैं। आपको बता दें कि 12 मार्च को Lalganj nagarpalika से नगर परिषद में बदला गया था। हालांकि परिसीमन होना अभी भी बाकी है, जिसमें कौन सा क्षेत्र नगर परिषद में आएगा, कौन सा क्षेत्र नहीं आएगा वो तय होगा, वो उसकी प्रक्रिया भी पूरी बाकी है। जानकार बताते हैं कि नियम के अनुसार ऐसे किसी भी प्रावधान के बाद छः महीने तक ऐसा कोई भी प्रस्ताव नगर परिषद में नहीं लाया जा सकता। हालांकि इसमें भी कई पेंच हैं। कायदे से छः महीने 12 सितंबर को पूरे हो रहे हैं। इसलिए अगर पार्षदों में आपसी तालमेल में अगर सब कुछ ठीक ठाक नहीं बैठा तो राजनीति का दूसरा दाव आपको जल्दी देखने को मिल सकता है। और अगर सब कुछ ठीक ठाक बैठ गया, सबकी बराबर सहमति बन गई, तो हो सकता है काम यहीं खत्म हो जाए। फिर भी अभी कुछ भी कहना मुमकिन नहीं है। awiswas prastav प्रक्रिया फिलहाल के लिए बाधित है। नगर परिषद में यह कोई नया विवाद नहीं है। भ्रष्टाचार के कितने हिस्से लगेंगे, यही विवाद की गर्त में हमेशा दबा होता है। कहीं ना कहीं ऊपरी ऊपरी मामले को देखकर तो यही पता चलता है। नगर परिषद लालगंज के अंतर्गत आने वाली कई जमीनों पर भी विवाद गहरा है, जिसको हड़पने की साजिश के भी इल्जाम लगते रहे, जिसमें सबसे महत्वपूर्ण जमीन लालगंज का भट्टी पोखर का जो पोखर का जमीन है वो माना जाता है। इसके अलावा लालगंज के और भी कई ज़मीन के टुकड़े हैं जिस पर नगर परिषद से जुड़े हुए लोग ही उस पर अपना दावा ठोकते हैं और उसको हड़पने की साजिश में है, ऐसा कई वार्ड पार्षद आरोप लगाते हैं।
पार्षद अपने अपने हिसाब से सटीक तर्क दे रहे हैं, सटीक लॉजिक उनके अपने अपने आ रहे हैं, क्यों अविश्वास प्रस्ताव आया, क्यों नहीं आया। किसी ने कहा कि बाढ़ की समस्या को लेकर उन्होंने आवाज़ उठाई इसलिए अविश्वास प्रस्ताव आ गया। किसी ने कहा कि भ्रष्टाचार ज़्यादा हो रहा है नगर परिषद में इसलिए अविश्वास प्रस्ताव आ गया। किसी ने कुछ तो किसी ने कुछ। मामले जो भी हैं, कोर में, गर्त में, मामले की तह में कुछ न कुछ स्वार्थ जरूर होता है हमेशा की तरह। आगे क्या होगा ये आपको जल्द देखने को मिलेगा। खेल अभी ख़त्म नहीं हुआ है, जल्द ही आपको Lalganj नगर परिषद में कुछ नया, कुछ उथल पुथल देखने को मिल सकता है। और अगर नहीं कुछ हुआ, सब कुछ मामला सलट गया, सारे पार्षदों ने हाथ मिला लिए, तो हो सकता है मामला यहीं तक जाए। फिलहाल के लिए इतना ही। देखते रहिए Prakashvaani. खबर अच्छी लगे तो उसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब जरूर कीजिए। अपने विचार हमें कमेंट में बताइए। जुड़े रहिए हमारे साथ, देखते रहिए Prakashvaani.